दोस्तों, जिनकी दाढ़ी अभी तक नहीं आई है वो टेंशन नहीं लेंगे, बिल्कुल टेंशन नहीं लेंगे, उनकी भी दाढ़ी आ जाएगी। मैं चैलेंज के साथ कह रहा हूँ, एक महीने के अंदर उनके गालों पर छोटे छोटे बेबी हेयर्स दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, मुझे पता है आप लोग बहुत पैसा खर्च कर चुके हैं, बहुत सर्च कर चुके हैं beard oil, उस तरह beard oil, लेकिन दोस्तों इन सब से भी आपका कोई काम नहीं चला, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, आपका पैसा पानी में पड़ गया। तो चलिए मैं आपको एक ऐसा तरीका बताता हूँ, अगर आप इसे करते हैं तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट दोस्तों चैलेंज के साथ मैं कह रहा हूँ आपके फुल ग्रोथ दाढ़ी हो जाएगी। आप देखते होंगे फोटो थंबनेल में मेरा इतना थोड़ा सा बचा है, बाकी सब beard आ गई है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाता हूँ, फिर उसके बाद मैं वीडियो स्टार्ट करूँगा और मैं आपको बताऊँगा। बिल्कुल जेन्युइन है, यही असली तरीका है, इसके अलावा इस दुनिया में कोई तरीका नहीं है। एक तो minoxidil, दूसरा हेयर ट्रांसप्लांट। जो लोग होशियार होते हैं वो लोग हेयर ट्रांसप्लांट नहीं कराते, क्योंकि दोस्तों हेयर ट्रांसप्लांट कराने से एक छोटा सा बच्चा भी बता सकता है हाँ ये हेयर ट्रांसप्लांट किया गया है। हेयर ट्रांसप्लांट वाले हेयर्स वैसे ही पता चल जाते हैं दोस्तों, ठीक है, वो बिल्कुल नेचुरल नहीं होते हैं। तो दोस्तों मैं जो तरीका आपको बताऊंगा वो बिल्कुल नेचुरल, कोई नहीं बता पाएगा ये उगाया गया है या लगाया गया। दोस्तों ये बिल्कुल प्राकृतिक तरीके से दोस्तों आपका beard उगेगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखा देता हूँ और एक छोटा सा यार मैं क्लिप दिखाऊंगा। तो चलिए,
इस समय मैं अपने beard को तीन चार बार सेविंग करा चुका हूँ इस महीने में, और यहाँ पर देख रहे हैं मेरे beard धीरे धीरे पूरे निकल चुके हैं। ये beard सिर्फ तीन दिन हुए हैं सेव कराते हुए, और यहाँ पर देखिए अच्छी खासी ग्रो हो रही है minoxidil से। minoxidil से दोस्तों परमानेंट beard है, ये मैंने खुद अपने हाथों से वीडियो बनाया है, शूट किया है।
तो दोस्तों आपने देखा ये रिज़ल्ट। पहले मैं अपने ऊपर खुद TRAI करता हूँ, फिर मैं दूसरों को बताता हूँ ताकि उसे कोई दिक्कत ना हो दोस्तों। तो दोस्तों आपने शुरू से लेकर लास्ट तक जितना कुछ मैंने आपको दिखाया आपको समझ में आ गया होगा। तो यार अगर आपको विश्वास है इस चैनल पे तो यार चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दो और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों मैंने क्या-क्या तरीका अपनाया था, क्या-क्या चीज़ मैंने अपनाया था जो कि इतना अच्छी खासी मेरी दाढ़ी ग्रो हुई है, लेकिन इस समय मैंने सेव करा दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि मैं फ्रंट वाले कैमरा से फ़ोटो शूट कर रहा हूँ, ठीक है, I mean video shoot कर रहा हूँ। तो दोस्तों चलिए मैं आपको फाइनली बता देता हूँ आखिर में मैंने क्या चीज़ लगाया था। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपके बिल्कुल beard नहीं आते हैं, एक भी beard नहीं है आपके गाल पर, तो दोस्तों आपको इसे यूज करना है। यूज कैसे करना है चलिए आप भी सुन लीजिए। दोस्तों इसे मंगा लीजिए, लगभग ये दो तीन सौ ढाई सौ में आ जाता है दोस्तों। ये आपको अमेज़ोन और फ्लिपकार्ट पर मिल जाएगा दोस्तों। इसे लगाने का तरीका क्या है, इसे दोस्तों आप एक टाइम में लगाइएगा, शुरुआती में इसे एक टाइम लगाइएगा, वही छः सात बजे से आप इसे लगा लीजिए। और फिर लगाने के बाद दोस्तों इसे क्या करना है, आपको पंखा में नहीं सुखाना है, घूमने नहीं जाना है, खुले में आपको तो बिल्कुल नहीं जाना है।
जब ये सूख जाएगा तब आपको कहीं आपको जाना रहेगा तो चले जाइए। लगभग ये पाँच छः मिनट लेता है, उसके बाद आपके स्किन में जो है कि ये एब्जॉर्ब हो जाता है। दोस्तों इसका नाम है minoxidil और इसके साथ में आता है दोस्तों एक Biotin टैबलेट। इसमें सात टैबलेट रहते हैं दोस्तों। ये टैबलेट क्या काम करता है, जितने भी आपके छोटे छोटे हेयर्स होते हैं दोस्तों उन्हें ये ताज़ा तंदुरुस्त तैयार करता है, ठीक है। और फिर उसके बाद दोस्तों एक चीज़ आता है derma roller. ये बहुत काम का चीज़ है derma roller. दोस्तों इसे अपने गालों पे इस तरीके से रगड़ना है। रगड़ने से क्या होता है दोस्तों, जितने हेड जितने डेड सेल्स होते हैं दोस्तों वो सही हो जाते हैं। फिर उसके बाद आपको रगड़ने के बाद ये minoxidil आपको लगा लेना है दोस्तों। minoxidil इसके साथ में एक ट्यूब आता है, बट मेरे पास ट्यूब है नहीं, खो गया दोस्तों, लेकिन आपको इसमें ट्यूब मिल जाता है। एक एम एल आपको लगाना है डेली शाम को। और ये टैबलेट दोस्तों खाना खाने के बाद इसे खा लेना है, साठ दिन तक ये चलेगा। और ये minoxidil जो है दोस्तों दो ढाई महीना तो चल ही जाएगा दोस्तों। और हाँ, मुंह अच्छे से धोइएगा shampoo से, कोई भी आपके पास हेयर wash shampoo होगा तो उससे अच्छे से अपना मुंह धो लीजिएगा। धोने से दोस्तों क्या होता है, आपका चेहरा साफ हो जाता है, जितना धूल कर रहता है सब दोस्तों निकल जाता है उसमें से। और फिर आपको एक अच्छा रिजल्ट जाकर दो महीने में आपको दिखाई देगा। किसी किसी को तो एक महीने में आ जाता है, जैसे मेरा दोस्तों एक महीने में फुल ग्रो beard आ गई थी, सिर्फ इतना, और मेरा मुस्टैच था दोस्तों। तो दोस्तों इसे अपनाइए ज़रूर, इसे TRAI कीजिए, आपका beard आ जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।